तो दिली दौरे पर मुक्य मंत्री नायब सिंग से नी रहे वंदे भारत ट्रेंज से वो दिली पहुँच रहे हैं तो पार्टी के कई दिगज नेताओं के साथ मुलाकात वो करेंगे विधानसवा चुनाओ को लेकर भी चर्चा की जाएगी बड़ी ख़बर आपको बता रहे तो सीम नायब सिंग सेनी दिली पहुच रहे हैं वंदे भारत से वो दिली पहुचेंगे तो दिल्ली दोरे पर मुख्यमंत्री नाइप सिंग सेनी है वंदे भारत ट्रेंज से दिल्ली वो पहुंच रहे हैं पार्टी के कई दिगज नेताओं से मुलाखात नाइप सिंग सेनी करेंगे कि विदान सवा चुनाव को लेकर चर्चा भी नाइप सिंग सेनी करने वाले हैं थे वंदे भारत ट्रेंज दिल्ली नायप सिंग सेनी पहुँच के पार्टी के कई दिगजनेताओं से मुलाकात नइप सिंग सेनी करेंगे धशचि अ अब को बता रहे हैं तो अर्याना के मुख्यमंत्री नाइप सिंग सैनी दिली पहुंच रहे हैं बंदे भारा ट्रेन से वो दिली पहुंचेंगे पार्टी के कई दिगेज नेताओं से मुलाकात वो करेंगे पर पर जानकारी के साथ हमारी सयोगी शिका शर्मा हमारे साथ जुड़ गई है शिका क्या कुछ निकल कर सामने आ रहा है नाइप सिंग सैनी फिर से दिल्ली दौरे पर है और बंदे भारत ट्रेंज से वो दिल्ली पोहुचने वाले है जी बिलकुर हम सब जानते हैं कि सरकार कर दो दिल्ली के दोरे पर लगातार जा रहे हैं यह उमीद कि जा सकते है कि बहुत जल्ब हराना विधास अब चुनाव को लेकर को बड़ी घोशना वह हराना सरकाजी तरफे की जाती है तो आने वाले समय में किस तरह से और जंता के बीच में जाया जाए जा रहे हैं और न बच्चुनाव के लिए पूरा कारेक पूरा एक बनाया जाए कि कब क्या करना है उसको लेकर लगाता है सियम दो दिल्ली जा रहे हैं और केंजरी मंत्रों से मुलाकात भी कर रही है शीका वहीं अगर बात की जाए जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं क्योंकि नायप सिंग सेनी कई बार दिल्ली का रुक करते हुए नजर आ रहे हैं आज भी वंदे भारत ट्रेन के माद्यम से वो दिल्ली पहुँचने वाले हैं और जो ये बड़ी सोगात वंदे भारत की दी गई है ऐसे में नायप सिंग सेनी भी उसका पूरा इस्तमाल करते हुए दिल्ली वो पहुँचेंगे कई दिगज नेताओं के साथ उनकी मुलाकात भी प्रस्तावित है कौन कौन से नेताओं से वो मुलाकात करेंगे क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है क्योंकि विदान सबाचुनाओ बेहत नजदीक है जब नुहलार मुक्य मंत्री थे वो भी लगताओं और वो भी कई बार ट्रेंज से सफर जो है वो किया करते थे उनका यह माना था कि एक ऐस ऐसा मादेम होता है जब जनता के बीच में जुड़ भी पाते है सब्सक्राइन को लिए अगिजनार को सफर कर रही होती है सब्सक्राइब करता बाते हैं कि केंजरे मंदूल की करना जलूर धाया assez एस फ्रफ शतनाय नहों है पर जंता को देनी होते हैं यह जूद करते हैं और जब उचिनाएं वहां से पास होती है जड़ते वह उचिनाव भी आरहे हैं लगातार केंद्री मंद्री जो हैं वह रियाना में शुरू हो जाएंगी घंज जो है कहा जाएगा गब उनकी कहां की रेली होगी तो उसको भी कारेकार जो है एक सूची तिय कि जाएंगे अगर बात की जाए जिस तरीके से पार्टी के कई दिगज नेताओं के साथ आज सेनी की मुलाकात यहां पर होनी है कई तरह की पर्योजना हो जैसा कि आपने भी जिक्र किया कि अब हर्याणा में विधान सबत चुनाव नजदीक है ऐसे में जिस तरीके से तमाम पर योजना यहां पर नायब सिंग सेनी के सत्ता में आते ही चलाई जा रही है लोगों की भलाई के लिए लगातार प्रयासरत है नायब सिंग सेनी एक के बाद एक ऐसी योजना है यहां पर चलाई जा रही है जिससे की हर्याणा में जो नुकसान भारती जंता पार्टी को ह हुआ है उसकी भरपाई यहां पर की जा सके क्योंकि लोगसभा चुनाओं को परिणाम हम सब ने देखा ऐसे में विधान सवा चुनाओं की तैयारियों में लगातार जो आला कमान है वो भी जुटा हुआ है नाइब सिंग सेनी भी पुर्जोर कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं लगातार दिल्ली दोरे भी यहां पर हो रहे हैं कई महत्वपूर्ण निड्ने भी यहां पर लिए जा इन तमान चीजों को जोड़कर देखा जाए तो क्या लगता है विधान देखा जारा है और पर जो नहीं लेकर रहे हैं तो दिखा रहे हैं कि कुछ गल्तियां जो सरकार से किकि आप से हुई कुछ महक में जो तो सरकार से निराज चल रहे तो लगतार अजब सेम बढ़े तो उसके एकदम बाद ही लोग साथ चुनाव आ गए था उन्हीं यह तो लकातार उना पर अपना कामचांसी आपनाय आने सुरू कर दिया, अलसा हो, कि क्लेज हो से जांगे लिए कृए है और वह कार्या कर रहे है जो हराना की जनता उनको जदूर थो नमें हो? उनकी जदूर गई खोश्ञ दी, थो रहे है झाल झाल